राष्ट्रीय जनता दल और फिर उसके बाद हाल ही में कांग्रेस का दामन थामा था ताकि चुनावी मैदान में दो दो हाथ कर सके, लेकिन कांग्रेस से भी टिकट नहीं मिल सका। इसके बाद बागमारा सीट से रोहित यादव निर्दलीय चुनावी मैदान में है। रोहित यादव का मानना है कि पार्टियां सिर्फ सिंबल देती हैं और चुनावी बैतरणी पार लगाना जनता का काम है। ढुल्लू महतो के आतंक से बागमारा की जनता को निजात दिलाना है और साथ ही उनका यह मकसद है कि जो जनता है धनबाद की, उन्हें ढुल्लू महतो के आतंक से निजात मिली। बातचीत में रोहित यादव ने कहा कि देश के किसी भी कोने में इतनी बेरोजगारी नहीं है जितनी बागमारा में है और यहाँ पीने का पानी एक बहुत बड़ी समस्या है जिसे हम लोगों को निजात दिलाएंगे और इन्हीं मुद्दों को लेकर हम जनता के बीच जा रहे हैं। रोहित यादव ने आगे कहा कि चोर मचाए शोर वाली कहावत चरितार्थ हो रही है। उन्होंने और क्या कुछ कहा सुनिए।
होगा वही जो राम रचि राखा। ईश्वर की मर्जी थी कि दली नहीं निर्दली उससे भी अच्छा रहेगा, इसलिए जो अपने आप को दलों के दलाल समझते हैं उन्होंने हमारा टिकट कटवाया। लेकिन आज हमको बहुत बड़ी खुशी होती है कि आज हम निर्दलीय उम्मीदवार हैं, जिसके चलते सभी दलों के, सभी जातियों का, सभी वर्ग का, सभी धर्म का हमको सपोर्ट मिल रहा है। हम किसी के लिए अछूते नहीं।
राष्ट्रीय जनता दल और फिर उसके बाद हाल ही में कांग्रेस का दामन थामा था ताकि चुनावी मैदान में दो दो हाथ कर सके, लेकिन कांग्रेस से भी टिकट नहीं मिल सका। इसके बाद बागमारा सीट से रोहित यादव निर्दलीय चुनावी मैदान में है। रोहित यादव का मानना है कि पार्टियां सिर्फ सिंबल देती हैं और चुनावी बैतरणी पार लगाना जनता का काम है। ढुल्लू महतो के आतंक से बागमारा की जनता को निजात दिलाना है और साथ ही उनका यह मकसद है कि जो जनता है धनबाद की, उन्हें ढुल्लू महतो के आतंक से निजात मिली। बातचीत में रोहित यादव ने कहा कि देश के किसी भी कोने में इतनी बेरोजगारी नहीं है जितनी बागमारा में है और यहाँ पीने का पानी एक बहुत बड़ी समस्या है जिसे हम लोगों को निजात दिलाएंगे और इन्हीं मुद्दों को लेकर हम जनता के बीच जा रहे हैं। रोहित यादव ने आगे कहा कि चोर मचाए शोर वाली कहावत चरितार्थ हो रही है। उन्होंने और क्या कुछ कहा सुनिए।
होगा वही जो राम रचि राखा। ईश्वर की मर्जी थी कि दली नहीं निर्दली उससे भी अच्छा रहेगा, इसलिए जो अपने आप को दलों के दलाल समझते हैं, उन्होंने हमारा टिकट कटवाया। लेकिन आज हमको बहुत बड़ी खुशी होती है कि आज हम निर्दलीय उम्मीदवार हैं, जिसके चलते सभी दलों के, सभी जातियों का, सभी वर्ग का, सभी धर्म का हमको सपोर्ट मिल रहा है। हम किसी के लिए अछूते नहीं।
राष्ट्रीय जनता दल और फिर उसके बाद हाल ही में कांग्रेस का दामन थामा था ताकि चुनावी मैदान में दो दो हाथ कर सके, लेकिन कांग्रेस से भी टिकट नहीं मिल सका। इसके बाद बागमारा सीट से रोहित यादव निर्दलीय चुनावी मैदान में है। रोहित यादव का मानना है कि पार्टियां सिर्फ सिंबल देती हैं और चुनावी बैतरणी पार लगाना जनता का काम है। ढुल्लू महतो के आतंक से बागमारा की जनता को निजात दिलाना है और साथ ही उनका यह मकसद है कि जो जनता है धनबाद की, उन्हें ढुल्लू महतो के आतंक से निजात मिली। बातचीत में रोहित यादव ने कहा कि देश के किसी भी कोने में इतनी बेरोजगारी नहीं है जितनी बागमारा में है और यहाँ पीने का पानी एक बहुत बड़ी समस्या है जिसे हम लोगों को निजात दिलाएंगे और इन्हीं मुद्दों को लेकर हम जनता के बीच जा रहे हैं। रोहित यादव ने आगे कहा कि चोर मचाए शोर वाली कहावत चरितार्थ हो रही है। उन्होंने और क्या कुछ कहा सुनिए।
होगा वही जो राम रचि राखा। ईश्वर की मर्जी थी कि दली नहीं निर्दली उससे भी अच्छा रहेगा। इसलिए जो अपने आप को दलों के दलाल समझते हैं, उन्होंने हमारा टिकट कटवाया। लेकिन आज हमको बहुत बड़ी खुशी होती है कि आज हम निर्दलीय उम्मीदवार हैं, जिसके चलते सभी दलों के, सभी जातियों का, सभी वर्ग का, सभी धर्म का हमको सपोर्ट मिल रहा है। हम किसी के लिए अछूते नहीं।
राष्ट्रीय जनता दल और फिर उसके बाद हाल ही में कांग्रेस का दामन थामा था ताकि चुनावी मैदान में दो दो हाथ कर सके, लेकिन कांग्रेस से भी टिकट नहीं मिल सका। इसके बाद बागमारा सीट से रोहित यादव निर्दलीय चुनावी मैदान में है। रोहित यादव का मानना है कि पार्टियां सिर्फ सिंबल देती हैं और चुनावी बैतरणी पार लगाना जनता का काम है। ढुल्लू महतो के आतंक से बागमारा की जनता को निजात दिलाना है और साथ ही उनका यह मकसद है कि जो जनता है धनबाद की, उन्हें ढुल्लू महतो के आतंक से निजात मिली। बातचीत में रोहित यादव ने कहा कि देश के किसी भी कोने में इतनी बेरोजगारी नहीं है जितनी बागमारा में है और यहाँ पीने का पानी एक बहुत बड़ी समस्या है जिसे हम लोगों को निजात दिलाएंगे और इन्हीं मुद्दों को लेकर हम जनता के बीच जा रहे हैं। रोहित यादव ने आगे कहा कि चोर मचाए शोर वाली कहावत चरितार्थ हो रही है। उन्होंने और क्या कुछ कहा सुनिए।
होगा वही जो राम रचि राखा। ईश्वर की मर्जी थी कि दली नहीं निर्दलीय उससे भी अच्छा रहेगा, इसलिए जो अपने आप को दलों के दलाल समझते हैं उन्होंने हमारा टिकट कटवाया। लेकिन आज हमको बहुत बड़ी खुशी होती है कि आज हम निर्दलीय उम्मीदवार हैं, जिसके चलते सभी दलों के, सभी जातियों का, सभी वर्ग का, सभी धर्म का हमको सपोर्ट मिल रहा है। हम किसी के लिए अछूते नहीं।
राष्ट्रीय जनता दल और फिर उसके बाद हाल ही में कांग्रेस का दामन थामा था ताकि चुनावी मैदान में दो दो हाथ कर सके, लेकिन कांग्रेस से भी टिकट नहीं मिल सका। इसके बाद बागमारा सीट से रोहित यादव निर्दलीय चुनावी मैदान में है। रोहित यादव का मानना है कि पार्टियां सिर्फ सिंबल देती हैं और चुनावी बैतरणी पार लगाना जनता का काम है। dhullu mahto के आतंक से बागमारा की जनता को निजात दिलाना है और साथ ही उनका यह मकसद है कि जो जनता है धनबाद की, उन्हें dhullu mahto के आतंक से निजात मिली। बातचीत में रोहित यादव ने कहा कि देश के किसी भी कोने में इतनी बेरोजगारी नहीं है जितनी बागमारा में है और यहाँ पीने का पानी एक बहुत बड़ी समस्या है जिसे हम लोगों को निजात दिलाएंगे और इन्हीं मुद्दों को लेकर हम जनता के बीच जा रहे हैं। रोहित यादव ने आगे कहा कि चोर मचाए शोर वाली कहावत चरितार्थ हो रही है। उन्होंने और क्या कुछ कहा सुनिए।
होगा वही जो राम रचि राखा। ईश्वर की मर्जी थी कि दली नहीं निर्दलीय उससे भी अच्छा रहेगा, इसलिए जो अपने आप को दलों के दलाल समझते हैं उन्होंने हमारा टिकट कटवाया। लेकिन आज हमको बहुत बड़ी खुशी होती है कि आज हम निर्दलीय उम्मीदवार हैं, जिसके चलते सभी दलों के, सभी जातियों का, सभी वर्ग का, सभी धर्म का हमको सपोर्ट मिल रहा है। हम किसी के लिए अछूते नहीं।